जय श्री राम मित्रों, स्वागत है आपका अपना चैनल अध्यात्म एवं दिव्य ज्ञान पर। आप सभी को मोक्षदा एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान विष्णु की कृपा सदा आप सभी पर बनी रहे। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि साल 2023 में मोक्षदा एकादशी कब है, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इस दिन किए जाने वाले महा उपायों के बारे में। मित्रों, हिंदू धर्म में पूजा पाठ का काफी ज्यादा महत्व है। हर साल मार्गशीर्ष माह की एकादशी का काफी महत्व होता है। इसमें पड़ने वाली एकादशी को मोक्षदा एकादशी के नाम से जानते हैं। मोक्षदा एकादशी में भगवान विष्णु की पूजा का विशेष महत्व होता है। इस एकादशी का ताल्लुक पितरों से है। इस बार ekadashi kab hai और पूजा विधि क्या है, इसके बारे में जानते हैं। मित्रों, इस बार मोक्षदा एकादशी 22 दिसंबर 2023 को है। इसकी शुरुआत 22 दिसंबर 2023 को सुबह आठ बजकर सोलह मिनट पर होगी और इसका समापन 23 दिसंबर 2023 को सात बजकर ग्यारह मिनट पर होगा। उदया तिथि के अनुसार मोक्षदा एकादशी का व्रत 22 दिसंबर को होगा और इसका पारण 23 दिसंबर 2023 को होगा। व्रत रखने वाले लोग 23 दिसंबर को दोपहर एक बजकर तेईस मिनट से तीन बजकर सत्ताईस मिनट तक पारण कर सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं पूजा विधि के बारे में। मोक्षदा एकादशी के दिन ब्रह्म बेला में उठकर घर की साफ सफाई करें। दैनिक कार्यों से निवृत्त होने के बाद गंगा जल युक्त पानी से स्नान करें। अगर सुविधा है तो गंगा समेत पवित्र नदी में स्नान करें। इस समय आचमन कर व्रत का संकल्प लें और पीले वस्त्र धारण करें। अब तिलांजलि करें। इसके लिए हथेली में तिल और जल लेकर सूर्यदेव को अर्घ दें। साथ ही बहती जलधारा में तिल प्रवाहित करें। इसके बाद पंचोपचार कर विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा करें। भगवान विष्णु को पीले रंग का फूल, चंदन, तिल, जौ, अक्षत, दुर्वा आदि अर्पित करें। इस समय पवित्र ग्रंथ गीता के एक अध्याय का अध्ययन करें और श्रवण करें। अंत में आरती कर सुख समृद्धि और पूर्वजों को मोक्ष प्राप्ति हेतु कामना करें। दिन भर उपवास रखें। संध्या काल में आरती कर फलाहार करें। विशेष कार्य में सफलता प्राप्ति हेतु निर्जला उपवास भी रख सकते हैं। जो भी व्यक्ति एकादशी का व्रत रख रहा है वो इस दिन सुबह स्नान करने के पश्चात व्रत का संकल्प लें। इसके बाद भगवान श्री हरि विष्णु और भगवान बांके बिहारी की विधि विधान से पूजा करते हुए उन्हें धूप, दीप, फूल अर्पित करें। साथ ही श्रीमद् भागवत गीता का पाठ करें। इस दिन जरूरतमंदों को गर्म कपड़े बांटें। अगले दिन एकादशी का व्रत का पारण करने से पहले गरीब ब्राह्मण को भोजन कराएं और सामर्थ्य अनुसार दक्षिणा दें। ऐसा करने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है। आइए अब जान लेते हैं महत्व के बारे में।
वेद पुराणों और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन ही भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का संदेश दिया था, इसलिए इस एकादशी के दिन गीता जयंती भी मनाई जाती है। ऐसी मान्यता है कि जो लोग इस दिन पूर्वजों का तर्पण करते हैं उन्हें पितृदोष से मुक्ति मिलती है, साथ ही साथ उनका जीवन काफी सुखमय गुजरता है। आइए जान लेते हैं इस दिन करने वाले उपायों के बारे में। जिस लड़के या लड़की के शादी में विलंब हो रहा है और मन योग रिश्ता नहीं मिल रहा है, वे लोग इस मोक्षदा एकादशी का व्रत रखकर केले के पेड़ के नीचे चने की दाल अर्पित करें और भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करें। ऐसा करने से जल्द ही शादी संबंधित समस्या दूर हो जाती है। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा लेना, क्योंकि मैं इस चैनल पर हिंदू सनातन धर्म से जुड़ी सभी व्रत त्योहार, पूजा पाठ और वेद पुराणों में वर्णित सिद्ध चमत्कारी मंत्रों का वीडियो रेगुलर बेस पर लेकर आता रहता हूं, जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप इसका लाभ प्राप्त कर सके। धन्यवाद।